नमस्कार दोस्तों स्वागत था आपका यूटूब चैनल इडिया दीरा सिंग के स्टॉक्स में महिंद्रा है महिंद्रा फाइनेस लिमिटेट की बात करते हैं स्टॉक प्राइज लगए दो सो बीस दो सो बाइस दो सो तेज के आसपास कारोवार कर रहा है आज काफी तेजी म है लगए तो इस स्टॉक के बारे में चर्चा करते हैं डिसकस करते हैं और एक तरह से काफी समय यह एक तरह से लिए आपने रिसक के अनुसार लिया है तोॉ एनबीए अपसी में तेजी हुए बनी हुए बट यह बढ़ रहा था तो इस वीडियो में क्यू त्री के आकड़े इसके देखते हैं और चार्ड के अनुसार देखेंगे इसका 52 एक हाई है 249 के आसपास है तो क्या इसको ब्रेक करते हुए उपर की तरफ जाता हुआ दिख सकता है और जिन्होंने एक तरफ से लोवर लेवल पर ले रखा है तो उनका stop loss क्या होना चाहिए जो profit वाला एक सबस्क्राइब तो उसका में कारण यह था कि जो यह मैं इक तरसे चूर दी तो प्रवाधान करना तो यह क्यों ने रिजल्ट में वह दिखाया है और उसको अभी देखेंगे इसका मार्केट के बात करते हैं तो 27,397 करोड का है इस वक्त फेस वैलू टूर पीस का है और जैसे कि हम जानते कि महेंदरा मेंदेर गूरू काफी अच्छा ग्रूप ली आइज तो जिस तरह से महेंदरा गूरू के और सियर्वर की तब भाग रहे तो यह बहुत बाग रहे तो जिन्नों जो लोग यहां पे ट्रेंट कर रहे तो तो तेक्निकल चार्ड के अनुसार द तो अभी भी जिनों जिनके पास अभी जिनके पास तीन साल से पड़ा हुआ अगर उपर की लेबल पर तो 19% का माइनस रिटन है और एक साल के हिसाफ से देखते तो पांस परसन का माइनस रिटन है इसका जो क्यूतरी का रिजल्ट है दोस्तों अगर हम नमट में देखते हैं दो हजार नौसो सतान करोर का इनका सेल्स था पिसली बार थीन हजार चीजार थीजार करोर का था तो यह तरह से काम हुआ है और अब सीद्धे प्रोवीजन की बात करते जो एम में एक तरसे छूट दी गई थी तो इन्हों ने प्रोविजन थोड़ा सा ज्यादा किया है 1473 क करोर का ज्यादा किया है और क्यूटू में था 665 करोर का तो प्रवादान ज्यादा किया तो जायर सी बात है नेट प्रॉफिट कम होगा नेट प्रॉफिट की बात करते महें महेंद्रा महेंद्रा फैनैस के तो 247 करोर का माइनस में है और जो पिसले साल था 461 करोर का और क्य प्रावदान कितना होगा तो आने वाले दिनों में क्यूफोर होगा उसमें देखेगा तो हो सकता है कि उसमें बेटर रिजल्ट है तो तब तक उपर की तरह जाता हुआ दिखेगा जैसे कि आप टेक्निकल चार्ट कनुसार भी देखते हैं कि जब बुलिशनेस होती है इस्ट सब्सक्राइब करते हैं तो यह काफी लोवर लेवल से धीरे-धीरे बढ़ा यह और लगवाग मान के चलिए तीन-चार क्वाटर का रिजल्ट जब निकले तब उपर की तरफ का है क्यूत्री में जो प्रौधान किया गया है उसके वाज़े से मैनस में है बट टेक्निकल के साथ से एक तरह से अब ट्रेंड में स्टॉक है और लगवाग 85-90 तरगेट रखा गया तो वहां से तरह से तेजी है अब जो इसका जो सपोर्ट होगा एक तरह से जिन्होंने लोग लिवल पर लिया एक सो तीश चालिश एक सो पचास एक सो साथ में तो उनका जो स्टाप ल लगवाग चल रहा है और एक सो तिरासी से सीधे दोसो बीस तक पहुंच गया है जिस किसी ने भी यहां पे लिया तो अपने स्टॉप लॉस के द्वारा इसमें प्रॉफिल को प्रॉटक्ट करिएगा लगवाग दोसो सोला का तो होना ही चाहिए जो इंट्राइड करना है ऑगर जो जिन्होंने अगर एक सो असी में लिया है तो गास्ट भॉस होना चाहिए तो बने रहना चाहिए अगर यहheart वाग साथ से सपरसन ऊपर की त्रफ होगा अगर फिवटी करता है वहां से साथ से दस परशन उपर की तरफ होगा फिर और भी तेजी आ जाती है कि उसका कारण है कि डिटेल इन्वेस्टर्स जो तेज हो जाता स्टॉक उसमें फिर अपना कूच जाते हैं लेते हैं तुरांत एकदम से पैसा बनने बनाने के लिए बड़ यह कि जिन्हो काफी अच्छा तेज हुआ है तो इनको तो स्टॉप लॉस के दर अपना काम करना चाहिए जैसे जैसे उपर की तरफ जाता है तो स्टॉप लॉस अपना बढ़ा लेना चाहिए तो 249-240 का एक जरूर इसमें देखिएगा अप्ट्रेंट में स्टॉक है डेफिनिन यहां से अच्छा खासा और तेज होता हुआ दिखेगा काफी समय इसने बिताया लोवर लेवल पे अब डेली के इसाफ से है दोस्तों यह मंतली केंडल का थोड़ा सा नजर डाल लेते हैं देखे यह गिरा था आपका 212-216 के आसपास सीधे नीचे की तरफ आया तो काफी समय देख से 190 का तार्गेट रखा गया था फिर से उपर की तरफ तो अब हर स्टॉक को तो नहीं लेया जा जाकता यह स्टॉक जो भागा नहीं था लोवर लेवल पर कर रहा था आप देखे 220 के आसपास है तो अपने प्रॉफिट को प्रोटक्ट करिया और जो यहां पर ट्रेट करना है थोड़ा से स्टॉप लॉस के द्वारा ही कारवार करना चाहिए या फिर स्मॉल क्योंटिटी के हिसाफ से देखिए इस केंडल को तो इसने फिलप कर दिया अब इस केंडल को फिलप करेंगा आने वाले समय इसका जो हाई है लग दो सो पैतालिस रुप्या नब्य पैसे क है तो सेवेंटी में जाने में अभी लगवाग मान के चलिए यह लगवाग 15 से 20 परसन उपर की तरफ होगा फिर एक गिराउट की संभावना होगी और अपने लोवर लेवल से उपर की तरफ जा रहा रहा अप्ट्रेंट में बना हुए एक दो कौर्टर वर बढ़िया करिएगा यहां से थोड़ा और उपर की तरफ जैसे की 259 के आसपास तक जाता है तो थोड़ी सी गिराउट की समावना रहेगी इसमें और अब इसमें जो है 200 का अच्छा का सपोर्ट भी है लाल जो लंबे समय के लिए लांग टर्म के लिए बने हुए इस टॉक को 240 का एक उसके बाद टार्गेट होना चाहिए 252 का और उसके बाद होना चाहिए 267 का तो जिस तरह से गिरा उसी तरह से बढ़ता हुआ दिखेगा दोस्तों और गिरावट होती है थोड़ा सब्रीन जैसे कि 5-7 परसन 10 परसनी गिरावट होती तो उसमें नजर जरूर रखनी